राजस्तान में भारतिय जंता पार्टी के कद्दावर नेता देश के कानून मंत्री और भारतिय जंता पार्टी के कुन्वे में आधुनिक भीम्रा वंबिडगर के रूप में बिख्याद अर्जुन्रा मेगवाल साथ मिरसाद एक्स्टूजवी बाचित के लिए मोजुद हैं से जानेंगे कि आखिरकार इन्हें राजस्तान की सियासी रण में किस प्रकार की बयार नजर आ रही है मेगवाल साथ चिनाव प्रचार थमने की ओर है आप पूरा प्रदेश भूमें किस प्रकार का माहोल नजर आ रहा है सियासी रण में देखिए पूरे प्रदेश में पार्टी ने जाने का अफसर मुझे दिया तो मैं इस पस्टूप से कह सकता हूँ कि चाए उतरी राजस्तान हो तक्षणी राजस्तान हो पूरवी राजस्तान हो चाए पस्मी राजस्तान हो सब जगे भारती जनता पार्टी की लहर है और मजबूत लहर है जिन सभाओं में 2018 में हम जब कुछ विशेश विदान सभाओं में कम बीड देखते थे आग उनी विदान सभाओं में जनता उमड़ उमड़ करके आ रही है कल मैं खीम सर्ता जिसको आप होट सीट भी मानते हूं लेकिन वहां भी इतनी बड़ी संख्या में मेरी सभा में भी पहुंचे इसका मलब जो और सभाओं हुई है वो बहुत मजबूत सभाएं हुई है इससे मुझे लगता है कि जनता का रुख भार्दिय जनता पार्टी की और बन गया है नेकिन मुख्या मंत्री अशोग गयलोत लगातार गारंटियां दे रहे हैं जन गोशणा पत्र की लोंच हो गया और उनका कहला है कि उनकी गारंटी सबसे मजबूत गारंटी अबढर दे फांटी इस चुनाव मे परदान मंत्री जी का ये कहना है मोदी का मतलब गारिंटी पूरी होने की गारंटी और कॉंग्रेस का मतलब कि गोशना कर दो और पूरी मत करो अदूरी छोड़ दो मैं दोधारण से देता हूँ पिछली बार कॉंग्रेस ने एक कारिंटी दी कि किसानों का संपूर्ण करजा माप होगा इस कारंटी पे जंता ने वरोसा किया और किसानों का रिण माप नहीं हुआ संपूर्ण करजा जिसको बोलता है जब नहीं वा तो उन्होंने भराने के सिसी खराब होगे जब उनको के सिसी लौन नहीं मिला तो उन्होंने पूचा भी हमारा करजा माप है उन्होंका नहीं है माप तो फिर उनके नोटिस आने लगी, 20,000 किसानों की जमीने निलाम होने लगी, तब इनको जेता आया, कि भी ये करजाम आप नहीं हुआ, तब ये एक्ट लेके आए, इसका मतलब कि ये जूट बोल करके पिछली बार सत्ता में आगे, जनता इस बार समझ चुकी है, एक और मैं उनकी गारेंटी की बात करता हुआ, जनता पिछली बार गारेंटी थी, कि हम बेरोजगारों को, अगर हम नोकरी नहीं दे पाए, तो हम 3500 रुपे बता देंगे, इन्होंने रजीस्टेशन भी कराए, अम्पलाइमेंट एक्शेंज में के ये बेरोजगारों को, अगर हम न पेरोजगारी की बात की, तो मुझे यादा था कि कल जब गोशना पत्र जारी हुआ, तो कहा गया, दस लाख युवाओं के रोजगार के अफसर स्रजित किया जाएंगे, ऐसे में किस प्रकार से देखते हैं, क्योंकि युवाओं को टार्गेट किया जा रहा, क्योंकि लग प्यूगत होता है, ये बड़ी गड़ना, चोटी गड़ना नहीं है, राजस्तान पब्लिक सर्विस्ट कमिशन में एक माने सदस पकड़ा जाता है जी बस्तातार के आरोप में उसको निकाला जाता है, ये राजस्तान में पहली गड़ता है, रपीसी की, तो इतना बड़ा सदस्ता को भी उसके चवी को दो मिल करना, ये कॉंगरेस ने पाप किया, युवाओं के साथ दोखा किया, जैसे मैं आपको बताता हूँ अभी इनके भोषना पत्र का, जैसे हमने नाम दिया संगल पत्र, हमने का हम डाई लाख सरकारी नो करी देंगे, इन्होंने उठाके क कैसे दे सकते हूँ, फिर दोखा कर रहे हैं, तो उसला इन्होंने हमने जब कहा, कि हम राजस्तान को एक्स्प्रेस वे की राजदानी बनाएंगे, जैसे यूपी एक्स्प्रेस वे की राजदानी बनाएंगे, हमने का हम डेलिकेटेड कोल्ट पूरा करेंगे, कि एक्स्प् लोगों का सब्रोधकार के अब सर्जित करेंगे उसमें कोसल विकास भी है और तो इस नए इंडिस्ट्री इरिया बनाएंगे उसका उसमें होने वाले पर्तेक्स और एपर्तेक्स रोधकार भी सामलीत हैं अब इन्होंने दस लाग का जुन जुना पकड़ा दिया हम कह रहे हैं पचास लाग देंगे आप मान साल में इसका मतलब भी अध्यन ही नहीं करते इतनी राजस्तान में पुझाईश है क्योंकि मिनरल में इन्होंने गोटाला किया अधरवाइज मिनरल में जैसे अपन वीकान अधर्टिका निकला है तो पोटास पे आधारी जब जोग लगेंगे तो रोजगार के अफसर प्रतक्स और एप्रतक्स लूड करन सर से शुरू होगे खाजू वाला तक और हनवानकर तक जाएंगे पूरे बैल्ट में रोजगार के अफसर हो के तरह की फैक्ट्रियन लगे एक्सप्रेस हाई वे बनेगे रेलवे के प्रजेक्ट पूरे होंगे डेटिकेट बोल्डूर बनेगा जितने मिनरल है उनको एक्सफ्लोर करेंगे तभी तो एकोनोमी बटेगी हमने एकोनोमी की बात किये हमारे संकल बतर इनोंने क्यों नहीं की थी इनके पास रोड़ में नहीं करना जानते ना करना आता है यह हम 350 बिलियन डॉलर एकोनोमी राजस्तान को बनाएंगे हमने रोड़ में दिया यह क्यों नहीं देपाए भारती जंता पार्टी का जनसंकल पत्र जारी हुआ उसका जिम्म आप पाढ़ था पूरा दरूंदर आप पर था उसकी तुल्णा में जो गोशनापत्र कॉंग्रिस पार्टी में जारी किया कही ना कहीं जो सगात है प्रुदेश राजशों को आकर्शिक करने के लिए गो क आपको फ्रीवीज में और इंपावर्मेंट में फरक करना पड़ा है यह इनकी पॉलिशी है फ्रीवीज की अब जैसे नरेगा में यह क्या चाहता है मेरी आप समझ में नहीं नरेगा को इसकीम को ठीक नहीं करना चाहते हैं और जूट का फुलिंदा उपर से इस गोशना पतर में भी कॉंग्रेस में फिर वोई जूटा गोशना पतर दे दिया हम कह रहे हैं कि आप इंपावर्ड करो नागरिकों ससक्त करो किसानों जैसे हमने कहा कि पी-एम किसान समान निती ससक्त करने की किसानों को ससक्त करने की एक बैत्वपूर्ण योजना है डी- मोदी जी की योजना है इसलिए यह क्या करते हैं कि कोई गल्ती होती उसको ठीक नहीं करते हैं वह यह तो मोदी जी की योजना है किसानों को सशक्त करने की योजना है या नहीं है वो किसान क्या राजस्तान के नहीं है क्या हमने हमारे संतल पत्र में डाला है कि 6000 रुपे मोदी किसान को देंगे और जो भी इलिजिबल जितने भी किसाने किसान ही करते हैं खेती करते हैं सब इलिजिबल है अपने सब सरते हैं अटाई है इन्हों ने उस इसकिन की मॉनिटरिंग कटी जोड़ दी किसी का नाम कट दिया तो किसी का जोड़ने का काम यह नहीं करती कोई नोड कि अधिभाज में और यह सब्सक्त नहीं करना था यह फरक समझना पड़ेगा आप फ्रीशिप की बात कर रहें कि यह समझना जरूरी होगा कि दिली में पजली बाठी गई पानी पाठी गई सरकार आम आधि पार्टे की बिन दी और जोटी गोषना क्यों कर रहे हैं जब नहीं देपा रहे हैं तो जोटी गोषना क्यों कर रहे हो भी कि लोगों के बिल चट गए मैं यही कह रहा हूँ कि उन्हों में पिछली बार जूटी गोशना की कि हम संपोड कर्जामाप करेंगे इस बार तो नहीं बोले ना कि तो जब कर्जामाप नहीं हुआ कि किसान लोन लेता है अपने आपको इंपावड करता है और जब क्यूब तो सिंचा ही सुनू हो जाती है वो पचास सो आत्मियों को पालता है एक किसा तो इतना बड़ा टूल केशी सी वो समझता है कि हमारे लिए ये हटल भी हरी वाजबेजी ने सुनू की ये योजना वोदीजी ने उसको ससक्त किया और इन्हों ने इसको पाथ हला में सब्सक्राइब करने के लिए और रिवाज को बदलने के लिए कंग्रेस पार्टी करमचारी वर्क को साधना चारी और इसलिए ओपियस को बड़ा मुदा बनाया जारा फूल पेज विग्यापन भी दिये जा रहे हैं कि आपका जो एक वोट है वो राजस्तान में ओपियस ख अबने का इतने दी बताओं तो सही जो टीचर मर्ज हुए थी ओपियस के आपके वीडियो आगे है थी ये जूट बोल दरी ये कंग्रेस सरकार अभी तो वो करमचारी रिटाइरी नहीं हुआ अज़ा मैं ये पूछना चाहता हूं कि दस साथ मनमोल सिंजी केंदर में प्रत जैसे मोदी जी आए तो उन्होंने इसको एक मुद्दा बनाने की खोशिस की जो कालपनिक मुद्दा है कब राद में रिटैर होगा अब हमने हमारी जो वित मंतरी है उसने बजट में भी गोसना की लोग शवा के फ्लोर पे भी बोली कि OPS और New Pension Scheme में जो हमारे पास ग्यापन प्राप्ताय है न्यू पैंशन स्कीम में सुधार करने के लिए जो थोटे पैंशन धारी हैं थोटी रासी जिनको मिलती है वोट पैंशन धारियों को कोई नुक्सान नहीं हो इसके लिए उन्होंने वित्व सचीव की अधिक्स्ता में एक कमेटी बना सुधार प्योग्यापन हमें मिले हैं उसके अधार पर सुधार भी किये जा रहे हैं आपको जल्दी इसके बारे में सुधार भी बिलेगी नेशनल क्राइम रिकोर्ड प्योरो के आपड़ों को अधार बना कर भारती जन्ता पार्टी पिछले साड़े चार साल में महिला सुरक्षा को बड़ा पुदा राजस्तान में बना रही है ऐसे में कॉंग्रिस पार्टी ने अपने जन्गोशना पत्र में कई दाव्य किये हैं उन्होंने कहा कि हरक्षेत्र में सिस्टी टीवी केमरे लगेंगे हर वोड में सुरक्षा प्रारी परनात होंगे और जो योन उत्पड़न के मामले हैं उनकी जांच त्वरित हो इस प्र केंटर्ट्र करिन की नीटी है वो इसमें इनको काम ही करने ती थैंति बहुत से मामले हमने देख ईस वायलाओं पे जो गैंग रेप हुआ तलितां में जो अत्याचार हुआ मैं पेजय केंग सिकों बढ़ती में भी डाल दिया सामूर दोश्कार्म हुए यह कारक्वेर्य क् क्या दूसरा इनका बस्ता चाहिं वो बड़ा परामिटर इसलिए एक कारवई ने करपाते आगे भी नहीं करपाएंगे जन्ता क्या मैला इसम समझ सुख जुब्यें बारती जन्ता पाइटे लेकिन अधिकांस बाग्यों को समझाया तो हमारे बागी थी कुछ तो ऐसे हैं तो हमारे दल में नहीं थे लेकिन वीडिया गहता आपका बाग्यों कभी नहीं होगा अधिकांस बाग्यों को समझाया बैठे भी आज भी आपने देखा होगा बावाने शिक्ती राजा बुच तो कलपना देवी का फोटो आपने देखा होगा कि वो एक तुनाव लड़ रहे थी फोटा में लेकिन वो कलपना देवी थी के पक्स में बैठे है इसका मतलब हमारी परिक्रिया लगातार जारी है राजस्तान में भारती जन्ता पार्टी कर सत्ता में आती हैं तो कई मुख्य मंत्री के दावेदार पनफ चुके हैं कॉंग्रेस की तो क्या बात करें जैराम रमेज कॉंग्रेस के राश्य परवक्ता है मीडिया को समालते हैं बड़े आदमी है वो आई राजस्तान में किसी पत्रकार ने प्रस्ण किया कि आपका मुख्य मंत्री का त्यारा कौन हो तो कह देना सही है ने उन्होंने उन्होंने क्या का उन्होंने का हमारा हाथ का पंजा मुख्य मंत्री नाग नहीं का तो कॉंग्रेस की क्या बात करें हमारे प्रदान मंत्री जी पहले से कहते आ रहे हैं कि कमल का निशान हमारे मुख्य मंत्री जी का चैरा है और जो हमारा संसितिय बोड है बाजबा का वो दिर्णे करणे की सर्वोच बोड़ी है इताइकों की राय संसितिय बोड में होने वाला थैसला यह सब तैय करने वाले हैं लेकिन आज की तारिक में प्रदान मंत्री जी ने इस पर्ष कह रखा इसलिए सब हम एक दोकर के लगेव हैं राजस्तान में मुमन ये देखने को मिलता है कि जो दली तवर्ग है वो कॉंग्रिस का वोट पेक माना जाता है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी लगातार आपका प्रमोशन कर रहे हैं आपको आजाद वारत का कानून मंत्री भी का आप राजनितिक विश्रेशन करें हैं तो तो प्रधान मंत्री बोधी जी ने सेंटर लोहल में पहला एक वक्तब ये दिया था प्रधान मंत्री की सब्द लेने से पहले मेरी सरकार गरीबों के लिए काम करें हैं मेरी सरकार गरीबों को समर्पित हो ये तो एक वक्तब य यह हिनद फोन उससे जएदा ग्रीब आद्मयों के पख्पें पखान बख के बखान करी तो और अनके समझ में आ गया हमारी विकुई कोई कर शक्ता है तो तब अ जी कर सकते हैं और उन्होंने सारजनिक सवा में आपका शिक्र किया आपकी तारीश की और भिम्राव अम्मेड़कर से आपकी तुलनाबी की ऐसे में क्या ये तैमाना जाए कि संकेत है कि दलित वर्ग को दोजार चुपिश के विजान से लोग सब चनाव से पहले साधने के लि एक हमारे उक्ये सोतना आयुक थी सांबर्याजी राजस्तान से बने हैं उनकी एक बैठक थी उसमें कॉंग्रेस ने बाइकाट की है इसका मतलब कॉंग्रेस की दलित विरोधी मान सिकता है दूसरा जो मेरा जिक्र किया मैं अबार प्रक्र करता हूँ कि उन्होंने मेरा भी जिक्र किया और मैं भारतिये जन्ता पार्टी का भी अबार प्रक्र करता हूँ कि राजस्तान में जामी मैं जाता हूँ हमारे जाइब प्रदेश अध्यक्षों से और पदादिकारी हो सब ये कहते हैं कि पहले कानून मंत्री बाबा साथ भीमरा वबेड कर और उसके बाद दली समाज से आने वारे दूसरे कानून मंत्रिया तो इससे कि भारतिय जंता पाड़्ी का मैं अभारत फर्क्रट कर रहा हूं लेकिन इसे दली समाज के लोगों में एक मान समान सवावी मान का भाव दागिर होता है तो मुझे लगता है कि इसका लाभ भी राजस्तान में भारतिय जंता पाड्य को निस्तित रूप से मिलेगा प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी चेहरे का एक्स्प्रेशन और आख की निगासे भी बड़े मेसेज दे दिया करते हैं और सारदुनिक सभा में जिस प्रकार से टारीफ की है अगर पारलेमेंटरी बोर्ड आपको चेहरा त्रेय करता है मुख्यमंत्री धोशित करता है तो किस स्टेटीजी रहेंगे और क्या तयार हैं एक आखरी में यह जानना चाहूंगा जिस पकार से कॉंग्रेस पार्टी बीजेपी को टार्गेट करते हुए कि राजस्तान में बारती जंता पार्टी पास लिडर्शिप नहीं है वसंदर राजी का खात्म करने के लिए एक दरज में बीजेपी आती है तो क्या मुख्यमंत्री बनने की जो पेशकश है उसमें 2018 वाला हाल तो नहीं होगा जिस प्रकार से अशोग गलोद और शक्षीन पलट की बीच तसल चाड़े-चार साल तक चली आपने ठीक याद दिलाया कि कॉंग्रेस की ट्रसल 2018 में चली पान साल भ देवी सिंग बाटी और अरजुन्वा मेगवाल साथ की अदावत जब्साहीर है लगातार कई बार उन्होंने आपके खिलाफ बयान वाजी भी की लेकिन वीजेपी के अनुशाशन की तस्वीर हमने देखी कि उनको जब जोइनिंग करवाने की बात आई तो आपने सहर शु तब उन्होंने क्या वक्तव यह दिये उसमे मैं नहीं जाना चाहता लेकिन हमारी पार्टी में आने के बाद मुझे नहीं लगता ऐसा कोई वक्तव यह उन्होंने दिया है दूसरा वॉलाइद में भी जो हमारे प्रत्यासी है अन्सुमान सीग भाटी उनकी इस्तिती बहु पूछे बयान भी दिये आपको टार्गेट पी किया ऐसे में पार्टी के आगरे पर आपने उसमेकार किया अब आप उनके साथ भी घूम रहे हैं तो मनवेद मतबे दूर हुए या मनवेद भी दूर होगे देखे मैंने क्या का जब वो हमारी पार्टी में नहीं थी तब क्या वक्त पे दिये मैं उसकी जानकारी रखता भी नहीं हूँ रखनी भी नहीं चाहिए क्योंकि हमारी पार्टी में नहीं से लेकिन पार्टी में आने के बाद मुझे लगता है कि वो राश्टी नहतरतर से भी मिले पर्देश के नहतरतर में मिले पार्टी में आने के बाद जिस तरह से कॉलाइट में काम कर रहे हैं जिस तरह से अक्सुमान सिंग्जी चुनाओं का कभारतिय जनता पार्टी की सपट्टपार आ रही हैं जिसित रूप से आप आश्वस्त हैं। आकई बहुंद से मजबूत सरकार बाजबा की राजस्थान ना मेगवाल न्यूजटीन से एक्स्क्लूसिव बाजशीत में गया रहे हैं कि राजस्तान में बहुंद जनता पार्टी का कमल प्रजंड बहुमत के साथ खिलेगा और जिसे पार्लियमेंटरी बोर्ड तै करेगा वो ही राजस्तान में मुक्यमंत्री होगा जिस प्रकार की टसल 2018 से लेकर 2022 ता कॉंग्रिस पार्टी में देखने को मिली इस प्रकार का विग्रे बाजवा में देखने के लिए तैयार हैं लखवीर सिंग्ग शेखावत न्यूज 18 विकानियों